ओके हेलो फ्रेंड्स, मैं Amol Kasar आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों I hope आपको फर्स्ट वीडियो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल हुआ होगा। एटलीस्ट आपको कॉन्फिडेंस आ गया होगा कि OCM ये सब्जेक्ट अगर हमने स्ट्रेटेजी से किया, समझ के किया तो याद रह सकता है। दोस्तों फर्स्ट वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने आपको हेनरी फेयोल के 14 प्रिंसिपल का लिंक भी देखे रखा था। बहुत सारे बच्चों ने वो देख लिया होगा। इस अजम्पशन के साथ मैं ये लेक्चर आज का चालू कर रहा हूं। मैराथन बैच है, डेफिनेटली मैं ये थियरीज भी आपको पढ़ाने वाला हूं, लेकिन वो लेक्चर अगर रेगुलर तौर पे रेडी किया गया है तो वो भी एक बार देख लेना। यहाँ पे तो हेल्प होगी ही होगी, उससे भी आपको हो जाएगी। एनीवेज चलो आज का लेक्चर हम स्टार्ट करते हैं। सर यहाँ पे Henri Fayol's administrative theory of management ये आपको नाम दिख रहा है, बराबर। लेकिन सवाल ये आएगा सर थियरीज ऑफ मैनेजमेंट मतलब क्या? अब आप लोगों को पता है क्या प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट ये यूनिवर्सली एप्लीकेबल है क्या? आप कहोगे हाँ सर, एक नेचर था प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट का, याद आ रहा है, यूनिवर्सली एप्लीकेबल। ओके, क्या प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट एक जनरल गाइडलाइन प्रोवाइड करता है क्या? हाँ सर, वो एक जनरल गाइडलाइन भी प्रोवाइड करता है। क्या नेचर में एक जी से पॉइंट बन रहा था जनरल गाइडलाइन? ओके, क्या प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट फ्लेक्सिबल है क्या? Flexible, yes sir. सो दोस्तों आपको, हाँ और एक बात मैं बता दूं, कुछ बच्चों को जैसे nature of principle of management, इस पे मैंने कहा था, देखो मैं यहाँ पे आपको स्क्रीन पे दिखा रहा हूं, आज बहुत आराम से जाएंगे, टेंशन लो मत। आपको समझाना ये मेरा पर्पस है, बाकी सिर्फ भांगे गए मैराथन बैच है भाई, फटाफट फटाफट सिर्फ मैं बड़बड़ करूंगा, आपके सर के ऊपर से जाएगा, तो ऐसे नहीं करना है। समझते हैं, एक कॉन्फिडेंस लेके आते हैं, फिर हम आगे बढ़ेंगे। ध्यान से देखना। सर ये जो पॉइंट है ना, मतलब जैसे अपना चैप्टर चालू होता है, यहाँ पे introduction, meaning and definition and nature of principle of management, ये 1.1, 1.2, 1.3 और 1.3 में से एक क्वेश्चन आपको कंपलसरी आने वाला है, that is nature of principle of management. इसका मैंने क्या दिया था? मेमोरी टेक्निक दिया था। क्या मेमोरी टेक्निक दिया था? पबजी कैफ। अगर जिसे याद है अच्छी बात है। मैं आज के लेक्चर आगे शुरुआत करने से पहले थोड़ा रिवीजन भी ले लूं। कुछ बच्चों को लगता है सर हम सीक्वेंस से करते तो याद रहते, बहुत अच्छी बात है, करो। हमारा पर्पस क्या है, हमें एग्जाम में याद आना चाहिए। किसको मेमोरी टेक्निक से याद आता है वो वैसे करो, तो कोई कंपल्शन नहीं कि आप मेमोरी टेक्निक ही यूज करो, लेकिन हाँ इसका बेनिफिट जरूर होता है, ये मैंने देखा हुआ है। चलो जैसे कि nature of principle of management अभी आपको पूछा तो सडनली याद आ रहा है क्या? नहीं सर। लेकिन आप पबजी कैप बोलो तो याद आएगा क्या? हाँ सर। पी से क्या था बोलो ना, प्रैक्टिस एंड एक्सपीरियंस, ये दो वर्ड थे, इससे प्रिंसिपल बने। ओके सर। You से क्या था? प्रिंसिपल क्या है? यूनिवर्सली एप्लीकेबल है। Okay sir.
बी से क्या था? बिहेवियरल वर्ड याद आ रहा है? हाँ। जी से क्या था? जनरल गाइडलाइन। तो ये चार पॉइंट तो हो गए आपके, बचते कितने? तीन, कैफ सी ए एफ। सी से क्या था sir? Cause and effect relationship. अब कॉज एंड इफेक्ट में याद आ रहा है कुछ कि एडवर्टीजमेंट मतलब तुम्हारा सेल्स बढ़ गया, इस ये इफेक्ट है, इसका कॉज क्या था? क्योंकि तुमने हेवी एडवर्टीजमेंट किया हुआ है। कुछ समझा क्या? वो एग्जाम्पल आ रहा है क्या? दोस्त को गाल के नीचे पड़ी, कान के नीचे पड़ी, समझ में आ रहा है? तो कॉज तो दिखा, इफेक्ट क्या था? उसने कुछ बड़बड़ की रहेगी, तो कॉज एंड इफेक्ट हो गया। ऐसे क्या था? All principle are equal importance. अब ऑल प्रिंसिपल मतलब क्या? देखो आज के लेक्चर में मैंने जो इमेजेस है जो आपको रेगुलर लेक्चर में करवाए थे वो इमेजेस भी मैं यहाँ पे आपको दिखाऊंगा ताकि फटाफट हम समझ ले इसी Marathon Batch में, बराबर है? तो कॉज एंड इफेक्ट, अच्छा sorry, all principle are equally important मतलब 14 के 14 प्रिंसिपल, ये क्या है? जितना प्रिंसिपल नंबर 1 इंपॉर्टेंट है उतना 14 वाला भी है। तो आप बोल नहीं सकते कि अच्छा ये बुरा है, समझ में आ रहा है? Yes sir. And, uh, F से क्या था? फ्लेक्सिबल। फ्लेक्सिबल मतलब क्या? ऑर्गेनाइजेशन मैनेजर अपने हिसाब से चीजों को मॉडिफाई कर सकते हैं या बदल सकते हैं, that is a flexibility, मतलब रिजिड नहीं है। I hope आपको याद आ रहा होगा। तो हमने क्या किया, नेचर वाला क्वेश्चन खत्म कर दिया। देखो पहले लेक्चर को 45, 42, 43 मिनट्स लगे थे, लेकिन अब रिवीजन में पहले 5 मिनट में ये बात खत्म हो गई। तो ये फायदा है कि आप आराम से करो और अच्छे से समझ के करो तो लॉन्ग टर्म याद भी रहेगा और इसके आउट ऑफ मार्क्स भी आप लेके आओगे। समझ रहा है आपको? Yes sir. Okay sir, significance of principle of management ये तो है ही नहीं, 25% में रिड्यूस कर दिया गया है। अब क्या बनता है, 1.5 थियरीज ऑफ मैनेजमेंट, ये भी आप लोग ना कट कर दो, मतलब भले एग्जाम में नहीं किया है लेकिन जनरल 2-3 पैराग्राफ दिए हैं और उससे एग्जाम में कोई क्वेश्चन नहीं आएगा। सर क्या है, कंफ्यूजन हो रहा है, मैं बता रहा हूं। 1.6 हम आज सीधा करने वाले, पहले 1.5 पे मैं आप लोगों को लेके जाता हूं। देखो मैं स्पीड बहुत कम रख रहा हूं दोस्तों, ताकि आप लोगों को अन, मतलब कि अननेसेसरी ये प्रॉब्लम ना हो कि यार सर आप क्या बता रहे हो नहीं समझ रहा है करके। वैसे आप यूट्यूब पे 1.5 की स्पीड पे भी देख सकते हो। ये देखो वन पॉइंट, अ, पॉइंट नंबर भी 1.5 है, थियरीज ऑफ मैनेजमेंट क्या दिया हुआ है पता है? उन्होंने कहा कि management theories are the set of general rule that guides the manager to manage an organisation. Simple सी बात है, तो हमने पहले ही पढ़ा था। The theories are explanation, uh, ex-, sorry, explanation to assist employee to effectively relate the business goal and implement, implement effective mean to achieve the same. कि आपको कोई गोल अचीव करना है तो प्रिंसिपल को अच्छे से अप्लाई करोगे, इंप्लीमेंट करोगे ताकि अपना डिजायर गोल अचीव करो। Uh, various manager, management thinker have introduced theories. उन्होंने कहा है कि अलग-अलग लोग हैं, अलग-अलग मैनेजमेंट थिंकर है जिन्होंने अपना अपना थियरी दिया हुआ है, जैसे कि, uh, F W Taylor scientific principle आने वाला है लेक्चर में। उसके बाद Henri Fayol 14 principle of management, और एक नया नाम दिखोगा देखो आपको, एल्टन मायो। अब जो न्यूज देखता हो कुछ और ही उससे याद आएगा एल्टन मायो सुन के, लेकिन ठीक है उसमें नहीं जाने का। एल्टन मायो ये एक बंदा था, इन्होंने अपना थियरी दिया हुआ है। तो सर बहुत सारे लोग थे, इन्होंने जनरल बात दी है। अगर आप वन टाइम रीडिंग करके 1.5 पॉइंट को छोड़ दोगे तो भी चलेगा, कुछ इसमें ज्यादा वक्त मत वेस्ट करना। वही जो हमने नेचर में पढ़ा ना, घूम फिर के वही बातें की है उसने, ठीक है, छोड़ दो। आ जाओ जहां से पेपर में बातें आने वाली है हमको। Henri Fayol's administrative theory of management, पूरा कंसंट्रेशन रखना। मैंने भले इसका वीडियो दिया था लेकिन वापस मैं पढ़ा रहा हूं ताकि कुछ बातें अगर वहां पे नहीं हुई हो ये अब यहां पे हो जाए। पूरा ध्यान देना क्या है, हर एक पॉइंट पढ़ेंगे। सबसे पहले तो इन पर्सन के बारे में पहले पैराग्राफ में इंफॉर्मेशन दी है। क्या हमको समझना है हेनरी फेयोल जी कौन थे? यस सर, 1841 से लेके 1925 इतना इनका पूरा मतलब बर्थ और डेथ डेट दोनों डेट दी हुई है। वो क्या थे? एक इंजीनियर थे। कौन से इंजीनियर थे? French mining engineer. Okay sir. फिर वो क्या हो गए? लीडिंग इंडस्ट्रियलिस्ट हो गए एंड सक्सेसफुल मैनेजर भी बने। तो पहले वो फ्रेंच माइनिंग इंजीनियर थे। सर अगर आप लोग 14 प्रिंसिपल लिख रहे हो तो इंट्रोडक्शन में लिखिए कि वो प्रिंसिपल दिए किन्होंने हैं, हेनरी फेयोल जी ने। उनके नाम का स्पेलिंग भी याद रखना, राइट। बहुत बच्चे स्पेलिंग में गलती कर देते हैं, थोड़ा अंदर स्पेलिंग मिस्टेक हुआ चलेगा लेकिन नाम ही गलत लिखोगे तो कैसे चलेगा। तो हेनरी फेयोल जी का स्पेलिंग याद रखो। क्या थे? फ्रेंच माइनिंग इंजीनियर थे। वो बाद में क्या बने? लीडिंग इंडस्ट्रियलिस्ट और क्या बने? मैनेजर भी बने। यहां तक समझा? Okay. He started his career as dash dash, क्या? Mining engineer in a French mining company and rose to the position of chief managing director. MD बन गए, सीएम मतलब चीफ मैनेजिंग डायरेक्टर के पोस्ट पे वो पहुंच गए। बेसिक में छोटा सा उनका हिस्ट्री दिया हुआ है। पहला पैराग्राफ शांति से मेरी बात सुनो, मैच द पेयर्स में कुछ बातें आ सकती हैं। सबसे पहले हेनरी फेयोल कौन थे? फ्रेंच माइनिंग माइनिंग इंजीनियर थे जो बाद में इंडस्ट्रियल लीडिंग इंडस्ट्रियलिस्ट हुए और मैनेजर भी हुए। वो फ्रेंच माइनिंग कंपनी में एक नॉर्मल पोजीशन काम करना चालू किया और बाद में वो सीएमडी चीफ मैनेजिंग डायरेक्टर के पोजीशन पे पहुंच गए। इस पैराग्राफ में कोई क्वेश्चन आपको सीधा तो नहीं पूछा जाएगा कि हेनरी फेयोल का हिस्ट्री बताओ, बट हाँ हमको लिखना है पेपर में ताकि चेकर को समझे कि हम बहुत होशियार हैं, बराबर। आगे, After conducting many experiment and observation in organization, Fayol मतलब Henri Fayol propose 14 principle of management which are explained in his famous book. ये आ जाएगा, इंपॉर्टेंट है, general and industrial administration. Match the pair का एक पॉइंट आ गया।
हेनरी फेयोल सर बहुत सालों तक इंडस्ट्रियल एरिया में उन्होंने एक्सपीरियंस लेने के बाद उन्होंने बहुत सारे एक्सपेरिमेंट किए, बहुत सारे प्रिंसिपल लेके आए, लेकिन उन्होंने इफेक्टिव प्रिंसिपल कितने रखे? 14। और ये प्रिंसिपल कहां से मिले? तो उनकी बुक है, फेमस बुक, जिसका नाम क्या है? जनरल एंड इंडस्ट्रियल एडमिनिस्ट्रेशन। बताओ क्या नाम है दोस्तों? General and industrial administration. एक मार्क्स का सवाल है, आपने इधर उधर ध्यान दिया, एक मार्क्स गया। क्यों रटना है बाद में ऑब्जेक्टिव्स? सुनो, हेनरी फेयोल जी के 14 प्रिंसिपल कौन सी बुक में है? सर नहीं याद आ रहा, अरे बोलो, general and what industrial administration. Due to his contribution in development of management thought, he is also called as father of modern management. खत्म। दूसरा MCQs, objective, match the pairs, true और फॉल्स कुछ भी आ सकता है। दो इंपॉर्टेंट, दो मार्क्स की बात कर दी सर आपने। एक तो आप ऑब्जेक्टिव में लेके जाओ, नहीं तो लिखते वक्त जब आपको 14 प्रिंसिपल पूछा जाएगा तो बेसिक में इसका हिस्ट्री भी लिखना। पहले तो फ्रेंच माइनिंग इंजीनियर लिख दोगे, बराबर। दूसरा लिखोगे after conducting many experiment, उन्होंने बहुत सारा रिसर्च किया, ऑब्जर्वेशन किया, उन्होंने 14 प्रिंसिपल लाए। कौन सी बुक में बोलो क्या था? जीएनआई। जीएनआई क्या? General and industrial administration. Once again दोस्तों, general okay and industrial administration, repeat करो, जनरल एंड इंडस्ट्रियल एडमिनिस्ट्रेशन किसका नाम है? उनकी बुक का। और उन्होंने इतना योगदान दिया इस फील्ड में, तो उन्हें क्या कहा जाता है? Father of what? Modern management. दो पॉइंट लर्न हो जाएंगे। Yes sir. Fayol suggested 14 principle of management. This statement serve as a guideline for decision making and management action. और इनके प्रिंसिपल को फॉलो करके मैनेजर को डिसीजन मेकिंग में भी हेल्प होता है। चलो सर और मैडम, क्या इस पैराग्राफ में कोई डाउट है क्या आपको? लर्न हो रहा है क्या? हेनरी फेयोल जी के बारे में पता चला पहला paragraph? Yes sir. Leading industrialist हुए, फिर उन्होंने क्या किया, सक्सेसफुल मैनेजर हुए, फिर उस कंपनी में वो कौन सी पोस्ट पे पहुंचे, चीफ मैनेजिंग डायरेक्टर। दूसरे पैराग्राफ में क्या कहा, after conducting many successful experiment and what observation in organisation, उन्होंने 14 प्रिंसिपल दिए उनकी बुक्स में। उनकी बुक का नाम क्या था, general and industrial administration. Book का नाम हो गया जनरल एंड इंडस्ट्रियल एडमिनिस्ट्रेशन। एक तरफ नाम होगा F W Taylor, Henri Fayol, दूसरी तरफ मैच the pairs में बहुत सारे नाम हो गए बुक के। हेनरी फेयोल जी का बुक क्या है, बोलो बोलो बोलो, जनरल एंड इंडस्ट्रियल क्या एडमिनिस्ट्रेशन, डन ओके। इनको क्या कहा जाता है, फादर ऑफ मॉडर्न मैनेजमेंट। और एफ डब्ल्यू टेलर को क्या कहा जाता है पता है, फादर ऑफ साइंटिफिक मैनेजमेंट। एक एक मार्क्स का वैल्यू है और ऑब्जेक्टिव ऐसा है कि वहां पे एक मार्क्स हाथ का है, छोड़ने का ही नहीं। जहां पे 5 मार्क्स के लिए 10 पॉइंट लिखने पड़ रहे, 7 पॉइंट लिखने पड़ रहे, वहां पे ठीक है जा सकता है। 20 में से 20 मार्क ऑब्जेक्टिव में चाहिए। समझ में आ रहा है? Yes sir. 14 principal क्या है सर, आओ थोड़ा चलते हैं अब टूर पे 14 प्रिंसिपल के। पहला प्रिंसिपल है सर और madam division of work. Sir अगर एक काम को आप अलग-अलग टुकड़ों में बांट देते हो तो क्या हो जाता है, वो काम आसान हो जाता है, इमेज देखना। अब मैं फटाफट आपको हर एक प्रिंसिपल के बारे में पहले ज्ञान दूंगा ताकि वो लॉन्ग टर्म याद रहे। मैंने एग्जाम्पल वहां पे भी लिया था शायद क्रिकेट टीम का, वहां पे मुझे बताओ क्या विराट कोहली बॉलिंग करेगा, विराट कोहली बैटिंग करेगा, विराट कोहली फील्डिंग करेगा, सर कैसे चलेगा? उन्होंने 11 प्लेयर में से स्टार्टिंग के जो प्लेयर है, एक विकेट कीपर अलग से रखा जो विकेट कीपिंग बैटिंग करेगा, बैट्समैन अलग से है बुमराह, राइट, उसके बाद मोहम्मद शमी, उसके बाद ईशांत शर्मा, आर अश्विन। ये जो बॉलर है वो नेट में सबसे ज्यादा किसकी प्रैक्टिस करते हैं, बॉलिंग की प्रैक्टिस करते हैं सर। तो क्या हुआ, काम को डिवाइड किया। मैं विराट कोहली को गाली नहीं दे सकता, अरे तूने क्यों बॉलिंग नहीं की, विकेट नहीं ली, हाँ, लेकिन मैं यही बोल सकता हूं अश्विन को, यही बोल सकता हूं ईशांत शर्मा को, बुमराह को कि भाई तुमने विकेट बॉलिंग कैसे घटिया की, तुम, तुम्हारी वजह से रन कितने गए। क्यों सर? क्योंकि मैंने वर्क को क्या कर दिया था, डिवाइड कर दिया था। तो क्रिकेट टीम में फॉर्मूला यूज होता है, होता है। फटाफट से पढ़ लेते हैं करके। Principle of what? Division of work. According to this principle, the work is divided into different kind, uh, such as technical, financial, commercial, security operation, accounting and managerial. पहला बात खत्म कि इसके हिसाब से क्या होता है, वर्क को अलग-अलग। सर अंदर का ही हमको लर्न नहीं होता ना, वो तो लर्न हो गया principle of division of work. अरे दोस्तों आप लोग क्या कर रहे हो, एक बार पढ़ो। According to this principle what work is divided into different kind such as में लिख देना चार पांच वर्ड। क्या आप मुझे बताओ, टेक्निकल नॉलेज जिसको होगा, आप, आप टूर पे गए, बराबर, आप टूर पे गए और आपके, अ, टूर, आपके पूरे सर्कल में, ग्रुप में एक बंदा है जो इलेक्ट्रिशियन है, अगर लाइट गई तो आप किसे कहोगे, एक चार्टर्ड अकाउंटेंट को कहोगे क्या इलेक्ट्रिशियन को कहोगे? बट ऑब्वियस इलेक्ट्रिशियन को कहेंगे। आपके ग्रुप में एक डॉक्टर भी है, किसी को चेस्ट पेन होने लगा, आप किसे कहोगे, सीए को, सीएस को कहोगे कि डॉक्टर को कहोगे? डॉक्टर को कहेंगे। तो सर आपने क्या किया अपने ग्रुप में, जो टेक्नीशियन था उसको उसका काम दे दिया, जो डॉक्टर है उसके, उसको इस हेल्थ सेक्टर में काम दे दिया। तो उनके एक्सपर्टीज के हिसाब से वर्क को क्या किया, डिवाइड किया। सच एज टेक्निकल, सीए होगा तो फाइनेंशियल बजट या फिर टूर का सारा एक्सपेंडिचर देखने का काम उसे दे दोगे, technical, financial, commercial, security, accounting manager etcetera, ठीक है। It is assigned to employ as per their quality and capability. Sir कितना फेंकने वाला काम था, डिवीजन कैसे हुआ, एम्प्लॉय को उसके क्वालिटी के हिसाब से, उसके स्किल के हिसाब से काम को क्या कर दिया, अलॉट कर दिया। It help in improving efficiency and expertise of employ which ultimately turn into expected productivity level. खत्म हो गया सर।
समझ में आ रहा है क्या? ज़्यादा डिटेल में जाओगे नहीं क्योंकि ऑलरेडी रेगुलर लेक्चर मैंने कर लिया है और आप भी बोलोगे सर ठीक है फटाफट ही बताओ। तो इसीलिए पहला मेन पॉइंट क्या था और मैंने क्यों अंदर का ये लेक्चर में बताया ताकि ऐसे ही पढ़ो, क्योंकि हमको इस लेक्चर को और थोड़ा अच्छे से जल्दी से अगर खत्म करना है तो आपको प्रीवियस लेक्चर देखना ही पड़ेगा। Principle of division of work समझा, काम को उनके क्वालिटी और स्किल के हिसाब से डिवाइड करो ताकि कम से कम टाइम में ज्यादा से ज्यादा आउटपुट मिले। Point number two, principle of what, authority and responsibility. Sir इसका भी इमेज है क्या? हाँ सर इसका भी इमेज है। आप क्या करो, अथॉरिटी और रिस्पॉन्सिबिलिटी आप चिपका के दो। ये देखो विराट कोहली रेड में दिख रहा है, बाकी उसकी टीम है, अथॉरिटी है। अगर मैच हार गया तो उंगलियां भी किस पे उठाएंगे? विराट कोहली पे। रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना पड़ेगा एज ए कैप्टन। जीतते वक्त तुम आते हो सामने तो हारते वक्त भी रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी होगी? जो लीड कर रहा है। तो हमेशा याद रखो यहां पे क्या दिया हुआ है, अथॉरिटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी, वो दोनों हैंड बाय हैंड चलेंगे, मतलब साथ में चलेंगे। अगर आप किसी को अथॉरिटी दे रहे हो तो रिस्पॉन्सिबिलिटी भी दे देना। मैंने एग्जाम्पल में क्या कहा था, आपको क्लास का मॉनिटर बना दिया और कहा कि तेरे को अथॉरिटी है, जो आवाज करे उसको मार, मतलब उसको शांत रख। आपने अपने दोस्तों को छोड़ के करते होगे शायद आप स्कूल में, बाकी जितने भी आपके खुन्नस में थे सबकी बजा दिया, उसको बहुत झापड़ वापड़ मारे, लग गया उसको। तो क्या आपको सिर्फ अथॉरिटी देना अच्छी बात है क्या? नहीं सर, साथ में रिस्पॉन्सिबिलिटी भी दो कि अगर आपने कुछ मिसबिहेव किया या कुछ गलत हुआ तो पूरा का पूरा पेनल्टी आपको भी भरना पड़ेगा। देख लेते हैं, authority is the right to take decision, बराबर, मतलब आपको अगर कुछ काम सौंपा गया तो आपको अथॉरिटी भी चाहिए कि वो डिसीजन लो। अगर आपको हर बात मुझे ही पूछ के करनी है तो आप क्या फील करोगे उस जगह पे? ऐसे एम्प्लॉय आप बोलोगे यार नहीं करना मुझे काम, मुझे तो कुछ अधिकार ही नहीं दिए गए, मुझे कुछ अथॉरिटी ही नहीं दिए गए। इसीलिए authority is what, right to take decision. It is necessary to get thing done appropriately from subordinate, लोगों से काम करवा लेना। Authority always come with the responsibility, underline करो, ये अग्री डिसअग्री में भी आ सकता है। अथॉरिटी किसके साथ जाएगा? Always come with what, responsibility. If the manager is giving the authority to complete a task within a given time, he should be held responsible if he does not complete the work in given time. समझ में आ रहा है कितना सिंपल लैंग्वेज है। अथॉरिटी रिस्पॉन्सिबिलिटी वो दोनों साथ में चलते। अगर मैनेजर को हमने कोई पर्टिकुलर काम कंप्लीट करने को दिया और उसने वो नहीं किया, अथॉरिटी तो थी लेकिन नहीं किया, तो काम कंप्लीट न होने की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी किस पे डालेंगे? मैनेजर पे। सर 14 प्रिंसिपल है ना, लर्न करने में दिक्कत हो रही, पहले दो पॉइंट तो भी हो गए क्या लर्न, जाने दो 14 पॉइंट को। पहला क्या था सर? फर्स्ट पॉइंट था principle of division of work. यहां पे देखो काम को क्या कर देना सर, डिवाइड करना, principle of division of work. दूसरा पॉइंट क्या है? Authority and responsibility. दो पॉइंट याद रखें, दोनों साथ में ही चलेंगे। Point number three, principle of authority and responsibility के बाद पॉइंट नंबर 3 आपका आ रहा है डिसिप्लिन।
और मैंने आपको ये समझाया था आर्मी का एग्जाम्पल देके, अगर आपको सारे काम विद इन टाइम खत्म करने हैं, लोगों से अच्छे से करवाने हैं, तो क्या होना चाहिए? डिसिप्लिन होना चाहिए, कंट्रोल होना चाहिए। आपको ये इमेज याद आ रही होगी, याद रखो हेडिंग। सिर्फ मेन लेक्चर मैंने बहुत डिस्कस किया हुआ है, सिर्फ मैं आपको फटाफट अब 14 प्रिंसिपल लर्न करा के देने वाला हूं। डिसिप्लिन नहीं रहा तो लोग अपने हिसाब से आएंगे, अपने हिसाब से जाएंगे, कोई कंट्रोल नहीं है, आपका task within time complete is नहीं होगा। तो तीसरा प्रिंसिपल क्या था? Discipline, right. Point number 4, unity of command. हाँ, ये मुझे बताना पड़ेगा, ये मैं रीड करूंगा। Principle of unity of command and fifth number का पॉइंट है principle of unity of direction. इन दोनों में बच्चों को कंफ्यूजन होता है और मैं डेफिनेटली इस पॉइंट को रीड करूंगा अभी। क्या है? Each member of organization should receive order from only one superior. Sir, अगर आप लोगों को मैं अलग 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 टास्क दे रहा हूं, अकेले बंदे ने दी तो चलेगा, मैं इकोनॉमिक्स का होमवर्क दे रहा हूं, मैं आ, कोई और सर ओसी का होमवर्क दे रहे हैं, कोई एसपी का होमवर्क दे रहा है, कोई मैथ्स का होमवर्क दे रहा है, कोई अकाउंट का होमवर्क दे रहा है, आपका दिन ही मतलब कंफ्यूज हो जाएगा सर करे तो भी क्या करे। तो उस, उसके बजाय अगर आप एक पर्सन से अगर डायरेक्शन लो तो आप वो काम अच्छे से कर सकते हो। राइट अप्रोच देखो, ये रेड वाला, एक सुपीरियर रहेगा वो सबको क्या करेगा, गाइड करेगा, चलेगा। लेकिन एक से ज्यादा लोगों ने डायरेक्शन देना सही बात है क्या? नहीं सर, ये रॉन्ग अप्रोच है। आप पेपर में क्या ये ड्रॉ कर सकते हो क्या? बिल्कुल कर सकते हो, करो अच्छे से। क्या है? Principle of unity of command पे भी 2 से 3 या 4 मार्क का शॉर्ट नोट आ जाता है, बच्चे लिख नहीं पाते। सुनो ध्यान से, Each member of organization should receive order from only one superior. Superior मतलब जो बॉस है, मेन सबसे हाई क्वालिटी का बंदा। This principle help managing uh, conflict and solving disputes among the people in organization. It also help in avoiding confusion. तो क्या होगा, conflict, झगड़े भी नहीं होने देगा और confusion से भी क्या करेगा, avoid कराएगा। If employee receive command from more than one authority, he will get confused and will not be able to take decision about whose order should be followed. कितना सिंपल चल रहा है देखो तो, एकदम जनरल बात की है। उन्होंने कहा है कि कमांड सिर्फ एक ही सुपीरियर से आनी चाहिए, अगर एक से ज्यादा सुपीरियर से कमांड आई तो जो बंदा काम करने वाला बंदा है वो कंफ्यूज हो जाएगा कि भाई मैं प्रायोरिटी पे किसका काम करूं, मतलब मैं एक मैनेजर ए की बात सुनूं या मैनेजर बी की बात सुनूं। अगर इसकी बात सुनी तो ये नाराज हो जाएगा और बी की बात सुनी तो मतलब दूसरा नाराज हो जाएगा। तो इसलिए वो भी क्या हो जाते, कंफ्यूज हो जाते। इसीलिए अवॉइड करो कि आपके जो डायरेक्शन है वो मोर देन वन पर्सन से नहीं आने चाहिए।
Okay, the, uh, this is wrong approach. कौन सा अप्रोच? मेनी बॉस बोलते हैं ना कि दो से ज्यादा लोग सुपीरियर किसी लोगों को गाइडेंस कर रहे हो, वो कौन सा अप्रोच है? रॉन्ग अप्रोच हो जाएगा। For this organisation hierarchy should be well defined. Hierarchy समझता है एक स्ट्रक्चर, पहले मेन बॉस, फिर उसके नीचे मैनेजर, मैनेजर के नीचे सुपरवाइजर, सुपरवाइजर के नीचे जो एम्प्लॉय काम करने वाले हैं, तो एक स्ट्रक्चर प्रॉपर से डिफाइन करो। Each employee should know his immediate superior and should receive order from him only. Her employee को उसका इमीडिएट सुपीरियर पता होना चाहिए। जैसे कि सर ये यहाँ पे ध्यान दो, स्क्रीन पे ध्यान दो, बताता हूं मैं आपको। अब क्या हुआ सर, ये देखो यहाँ पे मैंने राइट अप्रोच रॉन्ग अप्रोच लिख के रखा है करके, और मैं यहाँ पे लेक्चर ले रहा हूँ, लेकिन मेरा, अ, ये पूरा पूरा दारोमदार इस पे कि आपने प्रीवियस लेक्चर रेगुलर बैच का देखा होगा, जिन्होंने नहीं देखा है देखा सिमिलर लग रहा होगा तो रिवीजन कर लो। सर ये है टॉप मैनेजमेंट, राइट, सीईओ वगैरह ऊपर की लेवल पे। नीचे की लेवल पे कौन है सर? ये है सपोज आपके मैनेजर, ये है आपके सुपरवाइजर, और नीचे है लास्ट लेवल पे एम्प्लॉय। रेड में मैं ड्रॉ कर रहा हूं। अब ये इमीडिएट एम्प्लॉय है ना रेड में, देखो इनको पता होना चाहिए कि उनका सुपीरियर कौन है, सुपरवाइजर। सुपरवाइजर का सुपीरियर कौन है, मैनेजर। मैनेजर का सुपीरियर कौन है, सीईओ। तो इनको पता होना चाहिए कि हमको ऑर्डर किससे लेना है। मैनेजर ऑर्डर लेगा सीईओ से, सुपरवाइजर ऑर्डर लेगा मैनेजर से, और एम्प्लॉय ऑर्डर किससे लेगा, सुपरवाइजर से। तो लास्ट लाइन क्या था सर, देखो each employee should know his immediate super, superior and should receive order him, uh, from him only. मतलब आप सिर्फ उनसे ही ऑर्डर रिसीव करो, उनका काम कंप्लीट करके दो, खत्म बात। समझ रहा है क्या? Answer is yes sir. तो principle of unity of command समझा क्या आपको? राइट अप्रोच क्या है? वन सुपीरियर अगर ऑर्डर दे, एक डायरेक्शन, एक ही पर्सन अगर डायरेक्शन दे तो अच्छी बात है। बहुत लोग अगर डायरेक्शन देंगे तो कंफ्यूजन क्रिएट होगा। एक बार पढ़ो लर्न हो जाएगा। देखो पांच पॉइंट अभी कभी मैं लर्न करा के देता हूं आपको, सिर्फ मेरे साथ शांति से लेक्चर एंड तक देखो, कोई कंफ्यूजन मत करो। प्रीवियस पॉइंट लेक्चर आपने सिर्फ देखा होगा, लर्निंग यहाँ पे होगा आपका, ठीक है। Okay, unity of what? Command. अब यूनिटी ऑफ कमांड में क्या बोलोगे? कमांड क्या होनी चाहिए? एक पर्सन, एक सुपीरियर से बाकी लोगों के पास कमांड गई चलेगा। एक से ज्यादा सुपीरियर अगर कमांड देंगे तो क्या होगा? कंफ्यूजन क्रिएट होगा। और एम्प्लॉय को पता होना चाहिए कि उनका सुपीरियर कौन है और उन्होंने सिर्फ उनकी ही बात सुननी चाहिए। डन सर। और एक आता है principle of unity of direction. क्या? Principle of unity of direction. The principle state that there should be one head and one plan in every organization. क्या कहा है? One head one plan in every organization. Each group in the organization should have the same objective and group should be directed by one manager using single plan. तो सर आप देखो यूनिटी ऑफ डायरेक्शन की भी मैं आपको एग्जांपल देता हूं, टेंशन मत लेना। ये क्या हुआ देखो, ये क्या था? वन पर्सन। जैसे कि इंडियन क्रिकेट टीम का मेन कोच कौन है? सपोज रवि शास्त्री जी है ना, उन्होंने फील्डिंग कोच भी लगाया है, लेकिन एक ही कोच है ना, वन हेड वन एम्प्लॉय। अच्छा, उन्होंने बॉलिंग कोच भी है, बैटिंग, बैटिंग कोच भी है, लेकिन सर ऑब्जेक्टिव क्या है? एक ही है, इंडिया को मैच जिताना। सो, उन्होंने क्या किया, डायरेक्शन में अगर आप देखोगे, this principle state that there should be one head and one plan, underline करना, one head one plan in every organization, each group in the organization should have the same objective and the group should be directed by one manager using which plan, single plan होना चाहिए, कंफ्यूजन मत करो। समझा सर? ये दो पॉइंट हो गए, राइट, ओके। अब सर ये सिक्स पॉइंट था, principle of subordination of individual interest to organisation interest. इसका मतलब क्या था? इसका मतलब यही था कि आप लोग इंडिविजुअल के, बोलते ना कि इंडिविजुअल पे कम ध्यान दो और ग्रुप पे ज्यादा ध्यान दो। मैंने एग्जाम्पल भी दिया था सर, एग्जाम्पल क्या था इसका कि आप लोगों ने इंडिविजुअल इंटरेस्ट, मेरे पास स्टूडेंट आ रहे थे क्लास को, एक बच्चा बोलता है सर पेट दुख रहा है, मैंने छुट्टी दे दी। बहुत दूर दूर से बाकी के 49 स्टूडेंट आए थे, मैंने एक बच्चे की वजह से छुट्टी दे दी, ठीक है, पहले दिन मान लिया। दूसरे दिन क्या हुआ, वापस बच्चे आए, दूसरा बच्चा बोला सर सर दुख रहा है, मैंने बोला ठीक है छुट्टी दे देते हैं। तो मुझे बताओ क्या एक पर्सन की वजह से क्या मैं पूरी बैच का नुकसान करवा सकता है क्या? Answer is no. तो आपने किसके बिहाफ पे सोचना चाहिए? ग्रुप के बिहाफ पे, जनरल इंटरेस्ट में सोचो rather than what individual interest. समझ रहा है क्या? ये स्पेलिंग, सॉरी ये पॉइंट लर्न करने में दिक्कत होती है, लेकिन कुछ नहीं है। Principle of subordination of what individual interest to what general organisation interest. Individual पे हटाओ, ध्यान कहां पे लेके जाओ? ऑर्गेनाइजेशन पे। ओके, सेंट्रलाइजेशन क्या कंसेप्ट था? सेंट्रलाइजेशन ये कंसेप्ट था सर, आगे लेके जाता हूं कि आपने क्या करना चाहिए। यहां पे अंदर क्या लिखा हुआ है मैंने प्रीवियस लेक्चर में बताया, लेकिन ध्यान से सुनो दोस्तों। अगर मेरा ठीक है, मुकेश अंबानी जी का या जो ऑर्गेनाइजेशन है रिलायंस, उनका ऑल ओवर इंडिया बहुत सारे ब्रांचेस है, तो वहां पे सेंट्रलाइजेशन नहीं चलेगा, उन्हें डिसेंट्रलाइजेशन करना पड़ेगा। आप पढ़ोगे भी अगर ध्यान से पढ़ोगे तो कि स्मॉल ऑर्गेनाइजेशन के लिए सेंट्रलाइजेशन ओके जरूरी है, इफेक्टिव है, लेकिन लार्ज ऑर्गेनाइजेशन के लिए सेंट्रलाइजेशन इफेक्टिव नहीं है। मतलब सर उन्हें डिसेंट्रलाइज, अलग-अलग ब्रांचेस, अलग-अलग हेड ऑफिस उन्हें, सॉरी अलग-अलग ब्रांचेस उन्हें बनानी पड़ेंगी, वहां पे वो सारा काम चलेगा। म्हणजे सर अपने क्लास का सिर्फ नासिक में ही एक ही फ्रेंचाइज या एक ही क्लास है अपना, नासिक में छोटे दो दो या पांच पांच किलोमीटर पे एक एक ब्रांच है, तो मैं क्या कहूंगा कि एक ही जगह पे आके फीस दो। स्मॉल ऑर्गेनाइजेशन स्मॉल एरिया में तो सेंट्रलाइजेशन चलेगा, लेकिन मेरा एक ब्रांच है औरंगाबाद में, एक ब्रांच है कोल्हापुर में, एक ब्रांच है पुणे में, तो क्या मैं पुणे से बच्चे को बोल सकता हूँ नासिक में आके फीस भर? नहीं सर, मुझे क्या करना पड़ेगा, डिसेंट्रलाइजेशन करना पड़ेगा इस केस में। ध्यान से पढ़िएगा। Principle of centralization. Centralization refers to centralization of power and authority. In some organization this power is vested in one hand और फ्यू हैंड्स। कुछ ऑर्गेनाइजेशन में सारी पावर एक ही बंदे के हाथ में होती है। This situation occur in the small organization. लेकिन सेंट्रलाइजेशन कहां पे होगा? स्मॉल ऑर्गेनाइजेशन होगा, समझो, याद रहेगा करके। But if the size of organization is large then there is decentralization of the power of power और अथॉरिटी। तो ये मैच the pairs या फिलिंग the blanks में आ सकता है। क्या आएगा कि अगर ऑर्गेनाइजेशन का साइज स्मॉल है तो क्या इफेक्टिव रहेगा? सेंट्रलाइजेशन। अगर साइज लार्ज है तो क्या इफेक्टिव रहेगा? डिसेंट्रलाइजेशन। क्या आपको प्रिंसिपल ऑफ सेंट्रलाइजेशन लिखना कैसे है समझा क्या? सिर्फ फेंकना मत, सेंट्रलाइजेशन बेस्ट है, यही अच्छा है, वैसे मत करना। अगर स्मॉल ऑर्गेनाइजेशन है तो सेंट्रलाइजेशन, लार्ज ऑर्गेनाइजेशन है तो decentralisation. Okay sir, According to this principle, there must be proper balance between centralization and decentralization in the organization. अब ये क्या कहा है, मस्ट बी वाला टर्म हुआ है कि आपने ध्यान रखना है कि आप इंबैलेंस ना कर दो, इसे बैलेंस में रखो। This is to be done according to size of the organization and nature of the activity. तो मैं क्या करूंगा, मैंने कहा कि मेरा पुणे में, कोल्हापुर में, अमरावती में, हर जगह पे ब्रांच है, तो मैंने कहा कि फीस तुम उस पर्टिकुलर ब्रांच पे ही दो, तो मैंने क्या कहा, डिसेंट्रलाइजेशन कर दिया। लेकिन मेरे सिर्फ नासिक में ही ब्रांच है, तो मैं क्या बोलूंगा, सब फीस एक ही जगह पे कलेक्ट करो, that is centralisation. Depend करेगा कि ऑर्गेनाइजेशन का नेचर क्या है। सात प्रिंसिपल मजाक मजाक में कर लिए, लर्न करा के दूंगा, टेंशन मत लो, पहले समझ लो, मेमोरी टेक्निक देने वाला हूं मैं। प्रिंसिपल ऑफ रेम्यूनरेशन, यहाँ पे देखो, चलो सेंट्रलाइजेशन डिसेंट्रलाइजेशन समझ गया, यही मैंने एग्जांपल आपको प्रीवियस लेक्चर में दिया था, डिसेंट्रलाइजेशन का भी बताया था यहाँ पे। और रेम्यूनरेशन क्या है सर? सर जितना ज्यादा पैसा मिलेगा उतना ज्यादा लोग क्या करेंगे, अच्छे से काम करेंगे। तो आपको अगर अपने एम्प्लॉय का इफिशियंसी बढ़ाना है तो उनको क्या दो, प्रॉपर रेम्यूनरेशन दो। और पैसा बोलता है, सिंपल सी बात है, जितना ज्यादा उनको पैसा मिलेगा, जितना ज्यादा वो सिक्योरिटी फील करेंगे, तो उतना ज्यादा अच्छे से आपके ऑर्गेनाइजेशन के लिए काम भी करेंगे। तो प्रिंसिपल ऑफ रेम्यूनरेशन बहुत ही सिंपल सा टर्म था, right. Now principle of scalar chain, most IMP, 5 mark का सवाल इस पे आता है, 5 मार्क्स का शॉर्ट नोट्स आता है। स्केलर चेन मतलब क्या दोस्तों, मैं आपको बता दूं, पहले क्या होता था, स्केलर चेन और आएगा गैंग प्लैंक करके, दोनों आएगा। A scalar chain means the hierarchy of authority from top level to the lower level for the purpose of communication. Underline पहला पॉइंट। एक ऐसा अथॉरिटी है सर जिन्होंने टॉप लेवल से लेकर लोअर लेवल तक कम्युनिकेशन का एक चेन बनाया हुआ है। This help to ensure the orderly flow of information and communication. Traditionally, organization used to frame large scalar chain when which is time consuming. For example अगर ए को बात करनी है डी से तो वो क्या करता था, पहले बी को बताता था, फिर बी सी को बताएगा, फिर सी डी को बताएगा, तो इसमें बहुत सारा टाइम जाता था। तो स्केलर चेन क्या है, टाइम कंज्यूमिंग था। इसको हटाने के लिए हमने क्या किया, गैंग प्लैंक लेके आए। गैंग प्लैंक क्या है सर, कि इन्होंने ए ने बी ने, बी ने सी से, सी ने डी से, ऐसे बात करने की जरूरत नहीं है। सीधा अगर डी को जी से बात करनी ना, डायरेक्ट कम्युनिकेशन कर सकता है। येलो में देखो वो, तो स्केलर चेन जो टाइम कंज्यूमिंग था, जो A B B C C D ऐसे जो चल रहा था, उसको हटाने के लिए डायरेक्ट अगर कम्युनिकेशन करना है तो हम क्या लेके आए, गैंग प्लैंक। समझा? इतना ही था, बाकी कुछ नहीं। एक बार आप देखो डायग्राम पूरा और प्रीवियस लेक्चर में आपको समझ जाएगा। प्रिंसिपल ऑफ ऑर्डर मतलब क्या, सही चीज सही प्लेस पे रखी होनी चाहिए, that is principle of order, मैंने बताया था करके। तो स्केलर चेन में मैंने आपको बताया कि देखो गैंग प्लैंक क्या है, डायरेक्टली आप कम्युनिकेशन कर सकते हो। ये देखो orderly arrangement, principle of order मतलब क्या, जो बुक आपको चाहिए वो बुक वहीं पे रखा है, सीधा उठाओ और काम करना चालू कर दो। तो राइट सही चीज है या पर्सन वो सही प्लेस पे होने चाहिए, that is principle of order. फिर क्या है, प्रिंसिपल ऑफ इक्विटी, मतलब क्या करो आप, सबको इक्वल ट्रीट करो, सबको प्रॉपर चांस दो, समझ में आ रहा है, सबको समान बोलते ना कि एक राइट अपॉर्चुनिटी दो कि सब आगे बढ़ सके, that is principle of equity. Then after क्या था, 11 पॉइंट हो गए, 12वां पॉइंट आपके सामने आ रहा है और ये principle of stability of tenure. Stability of tenure मतलब क्या सर, उनको डर नहीं लगना चाहिए कि मेरे को मेरा बॉस क्या करेगा, बाहर निकाल देगा ऑर्गेनाइजेशन से। स्टेबिलिटी ऑफ टेन्योर मतलब क्या कि आपके ऑर्गेनाइजेशन में आपको परमानेंट करना, या आपको कहना है कि आप अगले 10 साल तक हमारे साथ ही हो सर, टेंशन मत लो, हर महीने आपको सैलरी मिलेगा अगले 10 साल तक। तो वो एक सिक्योरिटी फील करेगा, अरे मेरा टेन्योर क्या है फिक्स है, टाइम पीरियड क्या है फिक्स है, उसको डर नहीं रहेगा कि यार मेरे को कभी भी लात मार के बाहर निकाल दे। तो स्टेबिलिटी ऑफ टेन्योर रहा उसका, ये इनसिक्योरिटी अगर दिमाग से बाहर रहा तो उसका फोकस कहां पे रहेगा, काम पे रहेगा, और उतना अच्छे से क्या कर पाएगा, आपको आउटपुट दे पाएगा। समझ में आ रहा है कि नहीं? तो principle of stability of tenure में क्या है, रेगुलर लेक्चर में आपने देखा ही है। तो यहां पे क्या था कि आपको टाइम पीरियड क्या किया उन्होंने सेम, मतलब एक फिक्स करके दिया ताकि आप क्या हो, कंफ्यूज ना हो करके। इनिशिएटिव वाला ही रहेगा next point, principle of initiative मतलब क्या है कि आप लोग जो इनिशिएटिव ले रहे, पहले तो फ्रीडम दो कि वो लोग सोच सके, freedom to think and work on new ideas to encourage employee to take initiative while working on given task. This initiative should be welcomed by the manager. उन्होंने ऐसा इन्फीरियर मतलब ऐसे इनसिक्योर फील नहीं करना चाहिए कि अरे छोटा आदमी कैसे इतना बड़ा सोच रहा है, नहीं नहीं, अगर वो इनिशिएटिव ले तो उनको आप इंकरेज कीजिए और उनके आइडिया को क्या करो, एक्सेप्ट करो। That is देखो इनिशिएटिव, टेकिंग इनिशिएटिव, इतना याद रखना। आइडियाज आई तो उससे एक्सेप्ट करो और उसको इंप्लीमेंट करो और ऑर्गेनाइजेशन का क्या करो, फायदा करा लो। समझ गया? Yes sir.
Next point, principle of esprit de corps, कभी कभी इस पे भी शॉर्ट नोट्स आ जाता है। टीम वर्क मतलब क्या कि अकेले आप कुछ काम नहीं कर सकते, अगर आपको बड़े इंसान को भी हराना है तो आपके पास क्या चाहिए, टीम वर्क चाहिए। Team work makes dream work. Yes दोस्तों, तो ये सारे प्रिंसिपल हमने क्या किए, खत्म किए। सर कुछ पढ़ाया नहीं आपने अंदर, मैंने कहा था ना रेगुलर लेक्चर है, अब मैराथन का पार्ट है, अब मेरे को मेमोरी टेक्निक देना है, तो अब ध्यान से सुनिएगा क्या है करके। पहले तो मैं इमेज के थ्रू जाऊंगा। आपको सबसे पहले ये इमेज देख के कौन सा प्रिंसिपल याद आ रहा है, इमेज देखो, और इमेज वाली मेमोरी बहुत लॉन्ग टर्म रहती है। इमेज देखो क्या था, टीम वर्क। सबसे पहले क्या है, team work. Principle of esprit de corps मतलब क्या, टीम वर्क। ओके, ये वाला देखो कौन सा प्रिंसिपल है, इनिशिएटिव लेने का। कौन सा प्रिंसिपल है, इनिशिएटिव। इनिशिएटिव ले रहे तो उनको इंकरेज करो। ये क्या है, स्टेबिलिटी ऑफ टेन्योर। कौन सा प्रिंसिपल है, इमेज देखो, stability of tenure. Okay sir, फिर मेमोरी टेक्निक भी देने वाला, पहले इमेज से दिमाग में डाल दो। इक्विटी, क्या आप करोगे, सबको इक्वी, इक्वलिटी और इक्विटी में फर्क क्या, इक्वलिटी मत लिखना। Principle of what, equity. Okay, then ये क्या है, ऑर्डर। ये क्या है, स्केलर चेन। ये क्या है, रेम्यूनरेशन। देखते रहो। ये क्या है, सेंट्रलाइजेशन। हर एक पॉइंट आपको याद आएगा। ये क्या है, इंडिविजुअल अप्रोच को साइड में रख के ग्रुप अप्रोच को ध्यान देना है, जनरल इंटरेस्ट पे जाना है। ये क्या है सर, यूनिटी ऑफ डायरेक्शन। ये क्या है sir, unity of command. Command में क्या होगा, एक ही पर्सन ने ऑर्डर देना चाहिए। डायरेक्शन में क्या है, एक ही हेड ने डायरेक्ट करना चाहिए, एक हेड, एक गोल, एक टीम। समझ में आ रहा है कि यूनिटी ऑफ डायरेक्शन और unity of command. Okay sir, फिर ये क्या था, डिसिप्लिन। ये क्या है, अथॉरिटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी। ये क्या है सर, ये क्या है, principle of division of work. समझा? ओके सर और मैडम, अब मेमोरी टेक्निक पे जाते हैं। सर मेमोरी टेक्निक क्या है, कुछ वर्ड्स है, राइट सर क्या है बताओ ना, सब लर्न करेंगे, हेडिंग तो भी लर्न करेंगे, अंदर का पार्ट तो मैंने आपको रेगुलर लेक्चर में करवा के दिया है, इस लेक्चर के नीचे भी उसका लिंक आ जाएगा, तो प्लीज देख लो यार, राइट। मुझे फिर कुछ बच्चे बोलेंगे अरे सर आप वही वही चीज बार बार पढ़ा रहे हो, इसलिए मैंने फटाफट सिर्फ हेडिंग बताया और जनरल एक्सप्लेन किया करके। मुझे तुम्हारी भावनाएं बहुत जल्दी समझ जाती है, तो इसलिए क्योंकि लेक्चर सीक्वेंस में था, हेनरी फेयोल की बात भी मुझे करनी थी, इसलिए मैं कर तो रहा हूँ। एक्चुअली अब असली मजा तो एफ डब्ल्यू टेलर में आएगा, जो आपने नहीं सीखा है, और नहीं सीखा है वो सीखने में मजा आती है, जो सीखा है वही सीखते हैं तो बोर हो जाते हैं। ओके चलो, आ, आपको मैं मेमोरी टेक्निक पे लेके आता हूँ। वैसे तो याद रह जाएगा, लेकिन देखो एक नाम याद रखना है, दद्दू। अरे सर क्या बात कर रहे हो, दद्दू से क्या है, डी से क्या था, principle of division of work, A से क्या है, अथॉरिटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी, डी से क्या है, डिसिप्लिन। दद्दू याद करो, प्रिंसिपल ना, एक बड़ा इंसान आपको प्रिंसिपल रेफर बताएगा, तो हेनरी फेयोल जी अपने दद्दू है, ऐसे बोलो। D A D W, D से क्या था, डिवीजन ऑफ वर्क, ए से क्या था, अथॉरिटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी, डी से क्या है, डिसिप्लिन। दद्दू दो यू है, unity of command and unity of direction, पांच पॉइंट लर्न।
दद्दू बोला पांच पॉइंट लर्न, डी से डिसिप्लिन। ओके सर, मैंने पहले कुछ और भी टेक्निक दिया रहेगा, लेकिन हर इसमें मेरा टेक्निक बदलते रहता है। डी से डिसिप्लिन, दद्दू डिसिप्लिन देंगे। यू से क्या था सर, सॉरी ए से अथॉरिटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी, दोनों साथ में चलेंगे। Again D discipline, Daddu division करके देंगे वर्क का, दद्दू डिसिप्लिन रखते हैं, अथॉरिटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ चलते हैं। यूनिटी ऑफ कमांड, उनका कमांड है, वो क्या करते हैं, डायरेक्शन देते हैं। दद्दू क्या करते हैं, दद्दू डिवीजन करते हैं वर्क का, उनके पास अथॉरिटी भी है और रिस्पॉन्सिबिलिटी भी लेते हैं। दद्दू के पास डिसिप्लिन है, दद्दू के पास यूनिटी ऑफ कमांड है, ऑर्डर देते हैं, एक ही बंदा दद्दू ही घर में ऑर्डर देते हैं। उसके बाद वो क्या करते हैं, डायरेक्शन भी वही देते हैं। पांच point done. Okay, C S, Daddu ने बोला सी एस करो, एक वर्ड याद रखो सी, सी से क्या था, सेंट्रलाइजेशन, सी एस, सी से क्या था, सेंट्रलाइजेशन, एस से क्या था, सबॉर्डिनेशन ऑफ इंडिविजुअल इंटरेस्ट को छोड़ के किधर जाना है, जनरल इंटरेस्ट को। बोलो subordination of individual interest into general interest, तो सी एस खत्म हो गया, राइट। तो एस को आप स्क्वायर भी कर सकते हैं, सबॉर्डिनेशन या स्केलर चेन भी बोल सकते हैं, सिर्फ स्पिरिट वाला रह जाएगा फिर। रोज, रोज कौन सा डे चल रहा है सर, वैलेंटाइन डे चल रहा है, एक रोज डे भी होता है ना उसमें कुछ तो, यस सर। Are से ये देखो इतने चार पॉइंट हो जाएंगे, आर से रेम्यूनरेशन, ओ से ऑर्डर, एस से स्टेबिलिटी ऑफ टेनर और ई से स्पिरिट डिकॉप मतलब टीम वर्क। सर नौ पॉइंट तो हो गए, नौ दस ग्यारह पॉइंट हो गए करीब करीब। दद्दू बोले सीएस करो और क्या बोले, रोज दे के बोले कि सीएस करो बेटा को। सर क्या मेमोरी टेक्निक दे रहे, कुछ भी, मेरे को फोर्टीन प्रिंसिपल में से दस बारह तो आ ही जाने चाहिए सर। दद्दू पांच खत्म, दद्दू डिवीजन करके देते वक्त का, ए से अथॉरिटी रिस्पॉन्सिबिलिटी, डी से डिसिप्लिन, you से unity of command, unity of direction, C से क्या था सर, सेंट्रलाइजेशन, एस से स्केलर चेन बोलो, एस से subordination of individual interest into general interest, आठ पॉइंट हो गए, रोज के चार पॉइंट, are से क्या था रेम्यूनरेशन, ओ से क्या था ऑर्डर, एस से क्या था स्टेबिलिटी ऑफ टेन्योर, तीन एस आया याद रखो, स्टेबिलिटी ऑफ टेन्योर, और ई से क्या था स्पिरिट डिकॉप, तीन एस क्या था, एक स्टेबिलिटी ऑफ टेन्योर, एक स्केलर चेन, एक subordination of individual interest to general interest, तीन एस भी बता दिए मैंने। और रहते क्या है सर, इक्विटी और इनिशिएटिव, देख लो अब कैसे करना है, लेकिन बारह पॉइंट तो मेरे हो जाएंगे। दद्दू सी एस रोज खत्म। इतना टेक्निक याद रखो दोस्तों। मैंने ट्राई किया कि आपको बताऊं, उस पर रेगुलर लेक्चर होने के बावजूद मैंने यहाँ पे बड़बड़ किया। अब I hope आपको थोड़ा इससे फायदा हो रहेगा, असली मजा आएगा आपको एफ डब्ल्यू टेलर के प्रिंसिपल में, क्योंकि मैंने वो नहीं सिखाया ना, तो मैं अब नए टेक्निक के साथ वो आपको बताऊंगा, ठीक है। चलो यहीं पे हम रुकते हैं। Thank you so much, bye bye, take care, have a nice day, bye bye.